नमस्कार दोस्तों आज हम आपको सिखाएंगी किस तरह सिर्का प्याज बनाया जता है सिर्का प्याज बनाने के लिए हमें सबसे पहले जरूरत है अपनी पसंद के अनुसार कटे हुए प्याज, नमक, सिर्का और पानी इसके लिए हम सबसे पहले हम दोस्तों आपको बता दे हमें प्याज के अंदर अपनी इच्छा के अनुसार से इसमें हमें सिर्का डालना है तो यहां पर मैंने लगभग दो चमच के करीब इसमें हमने प्याज ले लिए हैं तो आपी चाहता हूं इस दो चमच के करीब सिर्का डाल दिया है और सिर्का के अंदर में बाद में हम अपनी इच्छा अनुसार नमक डाल देंगे हम प्याज में एक कलर भी दे सकते हैं उसके लिए हम इसमें चकुंदर भी डाल देते हैं पानी डालने से पहले अभी हम सरफ पानी ही एड़ कर रहे हैं ताकि प्याज से तयार हो जाए हम इने इस बस आदे घंटे के लिए छोड़ देंगे और आपकी सिर्काप्याजे तैयार हैं इन्हें आप मन चाहे वेंजनों के साथ में खा सकते हैं छोला बटूरा, कुल्चा और अपनी पसंद की किसी भी डिस्केशार